नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर एक law student जितने भी लोग हैं जो मेरी वीडियो देख रहे हैं उन सभी लोगों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट मैं चीज आप लोगों को आज की वीडियो में बताने वाला हूं। आप सभी लोग जानते हो कि आप एक law student हो, यानी कि आप एलएलबी कर रहे हो पांच साल वाली या एलएलबी कर रहे हो तीन साल वाली, तो उसके अंदर आपका कोई भी ईयर में होंगे, first year, second year, third year, fourth year, fifth year, as the case में भी। अब यहां पे आपको एक समझने वाली बात यह है कि आप जब अपने कोई भी ईयर के अंदर अपना law, law ज्वाइन करते हो तो आपके दिमाग में ये रहता है यार मैं ना किसी वकील के पास अपना एज आ इंटर्नशिप के तौर पे ज्वाइन हो जाता हूं, ठीक है। और ये एक सही भी अप्रोच है, मेरे मानने से ये सही अप्रोच भी है कि जितना जल्दी आप Advocate के पास अपना इंटर्नशिप करने लग जाओगे उतना जल्दी आपको जो है प्रैक्टिकल प्रोस्पेक्टिव जो हमारा प्रोसीजर होना चाहिए वो आप जल्दी सीख पाओगे। फिर आपको मेन फोकस करना पड़ेगा अपने प्रोविजंस के ऊपर, अपनी पढ़ाई के ऊपर, अपने पर्टिकुलर एक्ट्स के ऊपर, जैसे कि जो हमारे कोर्ट के अंदर डेली बेसिस पे यूज होते हैं कि एक्चुअली आपको सीआरपीसी का पूरा प्रोसीजर, क्रिमिनल प्रोसीजर पता होना चाहिए, सीपीसी का प्रोसीजर पता होना चाहिए, आईपीसी के अंदर ऑफेंसेस जो डिफाइन है उनके सेक्शंस विद पनिशमेंट और with triable by which magistrate, ये भी आपको पता होना चाहिए। ये सारी बेसिक बातें होती हैं। तो ये टाइम के हिसाब से आप इतने ज्यादा बोल्ड हो जाओगे। लेकिन आज मैं आपको ऐसा मुद्दा बताने वाला हूं जिसमें आप बिल्कुल शॉक हो जाओगे कि एक law student जो है वो दिल्ली हाई कोर्ट, मतलब एक पर्टिकुलर मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट के कोर्ट के अंदर अपीयर हुआ, मतलब वो लड़की थी हालांकि, तो वो अपीयर हुई एज अ प्रॉक्सी Advocate के तौर पे, एज अ प्रॉक्सी काउंसिल के तौर पे। तो जिन वकील के पास वो अपनी इंटर्नशिप कर रही थी, ठीक है, तो उनकी जो Advocate थी उन्होंने अपने पर्टिकुलर law student को बोला कि भाई तुम जो है ना ये दो कोर्ट में चली जाओ और दो कोर्ट में जाके बस तुम्हारे को एडजर्नमेंट लेके आनी है, बस जज साहब तुमसे कुछ भी पूछेंगे बस तुम उसका इस छोटा सा ये जवाब दे देना, फिर तुम्हारे को जो है मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट जो है वो तुम्हारे को जो है एडजर्नमेंट दे देंगे, यानी कि दूसरी तारीख केस की दे देंगे, क्योंकि मैं अभी जो है दूसरे केस में बिजी हूं। बस इतनी सी एक बात थी। तो यानी कि एक law student को प्रॉक्सी काउंसिल बना के पर्टिकुलर एडजर्नमेंट, एडजर्नमेंट लेने के लिए मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट के सामने भेजा गया, ठीक है। यहां तक आपको बात समझ में आ गई। अब आप लोग मुझे बताइए क्या ये लीगली तौर पे वैलिड है या नहीं है? भाई बिल्कुल भी वैलिड नहीं है। अगर पर्टिकुलर जो मैजिस्ट्रेट साहब बैठे हुए हैं ना बेंच के ऊपर, तो अगर उनको पता लगा तो आपके खिलाफ automatically section number 177, 179 of the Indian Penal Code के तहत एफआईआर दर्ज हो जाएगी। भाई आपका कैरियर वहीं खत्म, याद रखना मेरी बात को। तो इस केस के अंदर यही हुआ, ऐसा ही हुआ। तो मैं आपको बताने वाला हूं, यहां पे मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट के आगे वो जो law इंटर्न थी, जो लड़की थी, वो अपनी अपीयर हुई मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट के आगे अपनी एडजर्नमेंट पाने के लिए, क्योंकि उनकी जो Advocate थी जिनके पास वो इंटर्नशिप कर रही थी उन्होंने उनको यही राय दी थी ऐसे ऐसे कर लेना, ठीक है। अब मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट तो भाई वो मैजिस्ट्रेट है, उन्होंने बोला कि अच्छा वकील, वकील साहिबा आप जो है एडजर्नमेंट लेने आए हो तो आपको केस के फैक्ट्स तो पता होंगे, तो आप मुझे बताओ कि एडजर्नमेंट हम आपको क्यों ग्रांट करें। दो चार क्वेश्चनिंग करी यार, ऑब्वियसली मैजिस्ट्रेट साहब जो एकदम तो बोलेंगे नहीं अच्छा आपको एडजर्नमेंट चाहिए ये लो एडजर्नमेंट ले लो, एकदम ऐसे सिंपली फॉर्मेट में तो आपको एडजर्नमेंट प्रोवाइड करेंगे नहीं ऑनरेबल हमारे मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट साहब या कोई भी मैजिस्ट्रेट साहब होंगे, ठीक है, तो आपसे थोड़ी बहुत क्वेश्चनिंग करेंगे। तो ऐसे ही मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट ने क्वेश्चनिंग करी और दो चार बातें पूछी केस के रिगार्डिंग। अब जो वो इंटर्न थी एज अ प्रॉक्सी Advocate के तौर पे जो वो ट्रीट, ट्रीट कर रही थी, भाई उनको केस के बारे में कुछ पता ही नहीं था, उनको कोई फैक्ट्स पता ही नहीं थे। दूसरी और सॉलिड और इंपॉर्टेंट बात ये कि वो जो law इंटर्न थी वो एक लॉ कॉलेज हिंदी मीडियम से अपनी law अपनी कर, कर रही थी, लेकिन जो हमारे बेंच पे हमारे मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट साहब जो बैठे हुए थे उन्होंने जो क्वेश्चंस पूछे थे एज पर द केस वो इंग्लिश में पूछे थे, इंग्लिश लैंग्वेज में पूछे थे। दूसरी प्रॉब्लम ये आई उनको जो है law इंटर्न को कुछ समझ में नहीं आ रहा कि यार एक्चुअली जो है मैजिस्ट्रेट साहब मुझसे पूछना क्या चाह रहे हैं। तो ये सारी चीजें दिक्कत में आ गई और यहाँ पे क्लियर तौर पे मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट को साहब को पता लग गया कि यहाँ पे ये Advocate नहीं है कहीं ना कहीं से भी। दूसरी बात, यहाँ पे ऑफिशियली मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट के आगे उस पर्टिकुलर law इंटर्न ने कन्फेस करा कि ऑनरेबल जज साहब मैं जो है 1st year law student हूं, हिंदी मीडियम से मैं law कर रही हूं और मुझे नहीं पता कि भाई आप क्या कर रहे हो, आप क्या क्वेश्चनिंग कर रहे हो, मैं फैक्ट्स, केस के फैक्ट्स के बारे में बिल्कुल अनअवेयर हूं, मुझे नहीं पता। दूसरी बात, मेरी जो आ, मैं एक law इंटर्न हूं, एक Advocate के पास मैं इंटर्नशिप कर रही हूं, उनका ये केस है, उन्होंने मुझे प्रॉक्सी Advocate बना के भेजा हुआ है। इतनी सी बात थी। जैसे मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट को पता लगा, मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट साहब ने जो है ना डायरेक्ट भाई उस पर्टिकुलर law इंटर्न के अगेंस्ट में एफ आई आर दर्ज कर दी। अब आप लोग बताओ कि यार यहाँ पे कन्फेस भी कराए, ठीक है, पर्टिकुलर जो लड़की थी law इंटर्न थी उसने कन्फेस भी करा, बट मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट ने कॉग्निजेंस लिया इस मैटर को और यहाँ पे सेक्शन नंबर 177, 179 ऑफ द आईपीसी अगस्त 2022 में एफआईआर दर्ज कर दी है और सेक्शन नंबर 419 एंड सेक्शन 209 ऑफ द आईपीसी की भी एफआईआर दर्ज कर दी। अब यहाँ पे केस बुक कर दिया, ठीक है जी। अब यहाँ पे एफआईआर को क्वैश कराने के लिए आपको सीधा तरीका क्या होता है भाई, हाई कोर्ट में आपको अप्रोच करना पड़ता है under section number 482 inherent power use करके जो हाई कोर्ट है वो भी आपका पर्टिकुलर जो है एफआईआर दर्ज जो आपके ऊपर हुई है वो क्वैश कर सकता है। ऐसे यहाँ पे जो है पर्टिकुलर law इंटर्न ने हाई कोर्ट को अप्रोच करा। हाई कोर्ट को अप्रोच करने के बाद यहाँ पे हाई कोर्ट के अंदर मुद्दा आया तो हाई कोर्ट ने यह माना कि भाई देखो यहाँ पे ना सबसे पहली बात जो law student है ना उसने भाई गलती तो करी है, बट यहाँ पे law student ने ना फेयरली सारे के सारे फैक्ट्स को डिस्क्लोज करा, ठीक है, आ, सारे के सारे फैक्ट्स को डिस्क्लोज करा, क्योंकि जो मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट ने जब कॉग्निजेंस लिया था तो वो रिकॉर्ड करेंगे ना सारी बातें, सारी गलतियों को रिकॉर्ड करेंगे, एक्चुअली क्या हुआ, क्यों कॉग्निजेंस लिया, क्यों एफआईआर दर्ज कराने का ऑर्डर पास करा है मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट ने, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। तो यहाँ पे हाई कोर्ट ने, दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला कि भाई देखो यहाँ पे हम जो है आ, इस पर्टिकुलर law इंटर्न के अगेंस्ट में जो एफआईआर दर्ज हुई है हम उसको क्वैश करते हैं। दूसरी बात, यहाँ पे आ, इसको लड़की को इंस्ट्रक्ट करा जाता है कि भाई देखो अगली बार से ना तुम ये हरकतें मत करना और तुम जो है काउंसिल एज अ Advocate के तौर पे अपीयर भी होना है ना, तुम जब भी हो सकती हो जब तुम अप्रोप्रिएट तरीके से properly bar council of India के अंदर एनरोल्ड हो जाओगी और बार के अंदर एडमिट हो जाओगी। अगर तुम ये नहीं करती हो, अगर दोबारा ऐसी हरकतें कर, कर, पाई जाती हो तो भाई हम तुम्हारे खिलाफ प्रॉपर एफआईआर दर्ज करेंगे और तुम्हारे ऊपर हम प्रॉपर प्रोसिक्यूशन चलाएंगे। याद रखिएगा, it's a clear warning to you as well as all the law students. याद रखिएगा, आप कोई भी स्टेट के अंदर हो ना, कोई भी स्टेट के अंदर आप किसी भी Advocate के पास प्रैक्टिस कर रहे हो, भाई आपको कोई वकील बोलता है, मतलब जिस भी Advocate के पास अपना एज अ इंटर्न के तौर पे आप काम कर रहे हो, law इंटर्नशिप कर रहे हो, आपको कोई बोलता है ना कि भाई देख यार इस पर्टिकुलर केस के ना तुम जो है एडजर्नमेंट लिया हो, तो भाई साफ मना कर दो कि सर मैं जब एलिजिबल ही नहीं हूं, जब मेरे पे बार काउंसिल का लाइसेंस ही नहीं है, तो how I can appear as an advocate before the court. तो अगर पकड़े जाओगे ना तो भाई क्लियर तौर पे आप समझ लेना आपके ऊपर बहुत बड़ा एक्शन लिया जा सकता है। ये क्लियर तौर पे ना कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी लगता है, और क्लियर तौर पे तुम यार कानून की कोई इज्जत ही नहीं रख रहे, कानून की क्लियर तौर पे बेइज्जती कर रहे हो कि जब तुम्हारे को बोला हुआ है कि प्रैक्टिस करनी है उसी व्यक्ति को जो एलएलबी डिग्री होल्डर है और एनरोल्ड एज एन Advocate है, एलएलबी डिग्री के बाद स्टेट बार काउंसिल के अंदर एनरोलमेंट करना है, फिर अपना एआईबी क्लियर करना है, उसके बाद जब एनरोलमेंट आपका कंप्लीट हो जाएगा, पूरा वेरिफिकेशन हो जाएगा डॉक्यूमेंट्स का, तब जाके तुम कोर्ट के अंदर प्रैक्टिस कर सकते हो। जब ये सारे रूल्स बना रखे हैं तो इन रूल्स की कोई वैलिडिटी रह ही नहीं जाएगी अगर कोई भी आके आए कोर्ट के अंदर अपीयर हो जाएगा। तो ऐसे तो कोई भी अपना चलता फिरता बंदा आएगा, काला कोट पहन के, व्हाइट शर्ट पहन के अपना कोर्ट के आगे अपीयर होने लग जाएगा, without any law degree, without any bar council licence, without any enrolment in the bar council. तो यहाँ पे एक वैलिडिटी की बात आती है, तो प्लीज थोड़ा सा आप इस चीज के ऊपर ध्यान रखिएगा। ये अभी केस आया है, मेरे को लगता था कि आप लोगों को ये सबको बताना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। क्लियर वार्निंग है सारे के सारे law students के लिए कि आप अपीयर मत होना proxy counsel in the trial court, it's a clear warning, याद रखिएगा। और यहां पे मैं केस का नाम भी बता देता हूं आपको। यहां पे केस का नाम है, एक तो क्रिमिनल अपील डली थी six four nine seven दो हजार बाईस and two five two eight six दो हजार बाईस। यहाँ पे काउंसिल जो थे पेटिशनर के, उनका नाम था mister Sachin Bhanduri and counsel जो थे रिस्पोंडेंट के तौर पे उनका नाम था मिस्टर राजकुमार। बाकी सारी डिटेल्स मैं पूरा का पूरा केस की जजमेंट की कॉपी जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। मैं आशा करता हूं कि आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी लगी होगी एक नई अवेयरनेस के तौर पे। तो आप अगर वीडियो ऐसी इन्फॉर्मेटिव देखना चाहते हो तो वीडियो को लाइक जरूर करेगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। कोई भी आपका डाउट आए तो कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है, डाउट क्लियर कर सकते हैं। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।